हाय एवरीवन, आज पल्स के बारे में जानेंगे। पल्स कुछ इस तरह की मॉर्फोलॉजी होती है, अगर हम मेजर करें तो किसी फिजियोग्राफ से, ओके, या फिर किसी टोनोमीटर से, तो इस टाइप का कोई वेवफॉर्म होता है, ठीक है। इसमें तीन पॉजिटिव डिफ्लेक्शन होते हैं जो वाइवा में पूछे जाते हैं कभी-कभी। पहला डिफ्लेक्शन जो होता है वो होता है percussion wave, okay. Percussion wave होता है हमारा शार्प अपस्ट्रोक जो कि वेंट्रिकल सिस्टोल की वजह से। दूसरा पॉजिटिव डिफ्लेक्शन होता है टाइडल वेव। टाइडल वेव उसे प्री डाइक्रोटिक वेव भी बोलते हैं क्योंकि डाइक्रोटिक वेव या डाइक्रोटिक नोच से जस्ट पहले होता है। ये होता है क्योंकि इलास्टिक होता है आयोटा, तो जब इजेक्शन होता है तो कुछ आयोटा में भी प्रेशर रह जाता है जिसकी वजह से बाद में पॉजिटिव वेव आती है। तो यहाँ तक हो गया सिस्टोल। उसके बाद डाइक्रोटिक वेव है। डाइक्रोटिक वेव होती है रिकॉइल ऑफ आयोटा, मतलब ब्लड जब बैकवर्ड आता है क्योंकि आयोटा ने रिकॉइल किया, दोबारा से ब्लड को इजेक्ट किया है टुवर्ड पेरिफेरी, तो रिकॉइल की वजह से जो ब्लड बैक आता है ना, बिकॉज ऑफ दैट, उसे बोलते हैं हम डाइक्रोटिक वेव, ठीक है। तो ये पल्स मॉर्फोलॉजी की बात है। Thank you so much.